बिहार के भुचपूर जिले के जगदीश पूर अंचल कारेले के राजस्व करमच्वारी को निगरानी की टीम ने शुकरवार को पजवास हजार रुपए घूस लेते रंगे हातों गिरफतार कर लिया। निगरानी में विरेंद्र पासवान को जगदीशपुर अंचल कारेले से गिरफतार किया गया जुआनकारी के अनुसार आयर्थ हना श्येत्र के कुसुमहा गाउन निवासी हनुमान सिंग के बेटे लाल जी सिंग ने साथ दिसंबर को निगरानी पटना में शुकायत दर्ज कराई थी शुकायत मिले के बाद शुकरवार को निगरानी की टीम ने ये कारवाई की है गिरफतारे के बाद टीम आरोपी को पटना लेकर चली गई जानकारी के अनुसार राजस्व करमचारी सुबह अंचल कारेले पहुंचा उसके बाद अपने कारेले के काम से अंचला अधिकारी जगदीश कुमार चेंबर में आया इधर शुकायत करता को राजस्व करमचारी ने रुपए लेने के लिए अंचल कारेले बुलाया ऐसे में जैसे ही शुकायत करता लाल सिंग ने 50,000 रुपए दे कर सिर पर हाथ फेरा वैसे ही निगरानी की टीम ने राजस्व करमचारी को धर्दब उचा ये देख वहां मौशूद लोगों के खोश उड़ गए इस मामले में डियस पी अरुन पासवान ने बताया कि शुकायत करता लाल जी सिंग ने राजस्व करमचारी के खिलाफ खारिज को नाम पर 50,000 रुपए की मांग की थी राजस्व करमचारी बेंदर पासवान परिवादी ता बेंदर बेंदर पासवान लाल जी सिंग से 50,000 रुपए जिसवत ले रहते हैं जमीन मोटासर के नाम पर है इसे प्राजिया आप लिए है लाल जी सिंग आपको 27,11 को दिया था वोटासरी लिए और जाके करमचारी से जाके बारत दिसंबर को ती चार बारत को उसे भेट किया कि सर मेरा मुड़ आपके यहां आया है बोटासर के लिए मोटासर के लिए इनोंने पचाछार प्रेके मंग जिए थी अवारे स्थी स्टाफ को अम्रों को बातना पड़ता है इतना व्याप को दिना पड़ेगा इस रुपया दिनाने चाहते थे निगरानी मैं इनोंने अब बता दें कि अयर्थाना शेत्र के कुसुमहा गाउन निवासी लाल जी सिंग ने मई 2019 में 9.375 डिसमिल जमीन खरीदी थी इसी जमीन को दाखिल खरीच के लिए शुकायत करता ने 27 नॉमबर को आउन लाइन आवेदन किया था बोजपुर सेर राकेश कुमार की रिपूट